हेलो दोस्तों 2023 में क्या पीएसयूज कमबैक कर सकते हैं? पिछले सात आठ सालों से बहुत ही खराब परफॉर्मेंस बिजनेस का रहा है और वो सब रिफ्लेक्ट भी हुआ है स्टॉक में। लेकिन Motilal oswal नई रिपोर्ट आई है टीम 2023 करके, जहां पर उन्होंने कहा है कि पीएसयूज जो है वो कमबैक कर सकते हैं जब वो बिजनेस की बात कर रहे हैं। तो ये जो रिपोर्ट है ये Telegram ग्रुप में मैंने शेयर भी की है, आप वहां पर भी आप चेक कर सकते हो। अब देखिए, ये 2012 से 17 का फेज है, ओके। और उस टाइम में आप देखेंगे जो अलग-अलग सेक्टर्स हैं, जैसे बैंकिंग एंड फाइनेंस लगभग 30% जो है प्रॉफिट्स गिरे थे, ऑयल एंड गैस 6% प्रॉफिट था, फिर सिर्फ 1.7% जो पावर कंपनीज, यूटिलिटीज कंपनी का उनका प्रॉफिट था। मेटल्स की जब अगर आप बात करेंगे 34% प्रॉफिट गिरा, फिर कैपिटल गुड्स लगभग 14% प्रॉफिट गिरा, और जो टोटल पीएसयू का जो प्रॉफिट था 12 से 17 इन 5 सालों में टोटल 5% प्रॉफिट्स इनके नेगेटिव रहे हैं पीएसयूज के। ये 2017 तक की बात है, लेकिन 2017 से 22 आप 5 साल देखेंगे तो ओवरऑल पीएसयूज के 22.5% यहां पर प्रॉफिट रहे हैं जो अलग-अलग सेक्टर्स हैं। अब इन सब सेक्टर्स की और उनकी कंपनियों को भी मैं आपको बता दूं, ये जो निफ्टी पीएससी इंडेक्स है उसकी कंपनियां हैं जैसे कैपिटल गुड्स। अब ये कंपनियां क्या करती है, जो बड़े-बड़े कुछ समझ लीजिए इंजीनियरिंग का कुछ सामान बनाना हो, चाहे वो भारत हैवी इलेक्ट्रॉ बीएचईएल हो या फिर भारत इलेक्ट्रॉनिक्स, वो लोग करते हैं। कोई बड़ा विमान बनाना हो तो भारत तो, तो ये हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स वो लोग वहां पर बनाते हैं। सिमिलरली ऑयल एंड गैस की कंपनियां हैं जहां पर आपको गेल मिल सकता है, फिर ओएनजीसी या इंडियन ऑयल, वो सब कंपनियां आपको मिल सकती है। तो उस हिसाब से हमको अलग-अलग सेक्टर्स को देखना है। यूटिलिटीज में आप देखेंगे तो जैसे यहां पर यूटिलिटीज आप देख सकते हो, यूटिलिटीज में एनटीपीसी या पावर ग्रिड या एनएचपीसी वो सब कंपनियां होती है। तो मोस्टली ये जितने भी कंपनियां हैं सब बहुत ही स्ट्रॉन्ग फिजिकल एसेट्स हैं और अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा था 2017 तक एटलीस्ट, लेकिन वो लोग अब धीरे-धीरे टर्न अराउंड कर रहे हैं जब हम बिजनेस के बारे में बात कर रहे हैं। तो, तो अभी फिलहाल एक रिकवरी जैसा माहौल है और लगभग 8% का अर्निंग सीएजीआर 2022 से 24 तक रहने की उम्मीद है। लेकिन इसमें कुछ सेक्टर प्रॉफिट करेंगे, कुछ प्रॉफिट नहीं भी कर सकते हैं। जैसे बैंकिंग फाइनेंस, जहां पर स्टेट बैंक आ गया या एसबीआई लाइफ आ गया, वो लोग प्रॉफिट कर सकते हैं। सिमिलरली यूटिलिटीज, जहां पर एनटीपीसी और पावर ग्रिड जैसे नाम आ गए, कैपिटल गुड्स जहां पर भारत इलेक्ट्रॉनिक्स या बी, बीएचईएल वो लोग आ गए। फिर metals, oil and gas loss कर सकते हैं। और हमने देखा भी है ये जो साल है 2022 थोड़ा सा ऑयल कंपनियों के लिए, खासकर ऑयल मार्केटिंग कंपनियों के लिए टफ रहा है और मेटल कंपनियों के लिए भी बहुत अच्छा नहीं रहा है। 2020-21 बहुत अच्छा साल रहा था मेटल्स के लिए, लेकिन ये साल इतना अच्छा नहीं रहा है। तो एक्सपेक्टेड है कि उनके जो लॉसेस हैं वो हमको अगले इस साल और अगले साल भी देखने को मिल सकते हैं। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस इंडेक्स के 22% बढ़े हैं 2017 से लेकर 2022 तक, लेकिन यही प्रॉफिट्स को जो मार्केट है उन्होंने बहुत पसंद नहीं किया है। इनफैक्ट पीएसयू का जो इंडेक्स है वो फ्लैट ही रहा है, मतलब प्रॉफिट हुए हैं लेकिन शेयर प्राइस बढ़े नहीं है, आप ऐसा मान सकते हैं। तो 2023 का एक ब्रेकआउट ईयर होगा, वो देखना रहेगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग ईयर रहना हो सकता है। उसकी बाद अगर आप देखेंगे कि धीरे-धीरे जो पीएसयू के जो स्टॉक हैं, ये अगर आप 2012 का अगर आप डाटा देखेंगे तो ये टोटल 28 लाख करोड़ की मार्केट कैप थी जो पीएसयू के जो स्टॉक है, NTPC, power grid, coal India, GAIL, इन सब का। धीरे-धीरे ये जो 2021 आते आते 10 लाख करोड़ हो गया। मतलब किस हिसाब से वेल्थ जो है, मैं इमेजिन कर पा रहा हूं इन 7-8 सालों में इन्वेस्टर्स की एक्चुअली में कोई वेल्थ नहीं बनी होगी। लेकिन अब धीरे-धीरे हमने देखा भी है 2022 में पीएसयूज अच्छा परफॉर्म किए हैं, तो लगभग 10.7 लाख करोड़ से लगभग 13 लाख करोड़ का मार्केट कैप हो गया है। और जब आप लॉसेस का डेटा देखेंगे तो 2018, 17, 18 जो था उस समय में 65,000 करोड़ का उन्होंने लॉसेस किए थे, जो लॉस अब घटकर 100 करोड़ आ गए हैं। मतलब 2022 तक बहुत ज्यादा जो लॉसेस हैं वो कम हुए हैं। इनफैक्ट कंपनियां अब प्रॉफिट्स में आना शुरू हो गई है, जो पीएसयूज की अगर हम बात करें तो। ये इंपॉर्टेंट डेटा है 2012 से लेकर 17, आप देख सकते हैं। पीएसयूज का अगर आप प्रॉफिट्स देखेंगे, अर्निंग्स देखेंगे तो ये नेगेटिव रहा है। प्राइवेट का 9.1% ग्रोथ रहा है, लेकिन 17 से 22 पीएसयूज 22% प्रॉफिट हुआ है और प्राइवेट का इनफैक्ट कम ग्रोथ हुआ है 14.5% का। तो लास्ट में एक्सपेक्टेशन है banking, finance, capital goods, utilities अच्छा कर सकते हैं और ऑयल एंड गैस और मेटल की कंपनियां जो है वो खराब कर सकती है। अब उनमें से कोई ऑयल एंड गैस की कंपनी प्रॉफिट भी कर देगी, वो फिर टैक्टिकल कॉल्स रह सकते हैं, बट ओवरऑल ये मैक्रो पिक्चर है वो मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूं। कौन-कौन सी प्रॉफिट्स का उम्मीद है जो फाइनेंशियल ईयर 23 में जो अच्छा प्रॉफिट्स कर सकते हैं, जैसे L I C, Coal India, S B I, Bank of Baroda, फिर S B I card, I R C T C, Union Bank, Concor, S B I Life, Bharat Electronics, N H P C, Gujarat Gas, O N G C, N T P C, ये सब कुछ कंपनियां हैं जो अच्छा प्रॉफिट्स कर सकती हैं। फिर कुछ कंपनियां जो कि बहुत ज़्यादा लॉसेस में है और कर सकती है, जैसे Indian Oil, Bharat Petroleum, SAIL जैसी कंपनियां। तो अब ये जो है सिर्फ प्रॉफिट के डेटा है, यहाँ पर कोई उन्होंने अपनी पसंद नहीं दी है कि कौन से स्टॉक को प्रीफर करते हैं, बट नए-नए डेटा आते रहेंगे, हम आपको बताते रहेंगे अर्ली फाइनेंशियल AZadi में कि कौन सी थीम्स 2023 में अच्छा कर सकती है। धन्यवाद आपके टाइम के लिए। सब्सक्राइब जरूर करके रखिए अर्ली फाइनेंशियल AZadi। Thank you दोस्तों।